रेवाडी में एक युवक की पत्थरों से सिर कुचल कर निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई युवक का शव गांव भौतवास अहीर के ग्राउंड में पड़ा मिला है सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने शव को कबजे में लिया और पोस्ट मार्टम के लिए नागरिक अस्पताल भिजवा दिया है पुलिस पूरे मामले की कारवाई में जुटी है रेवाडी जिले के गांव भौतवास अहीर के सरपंच महेश कुमार ने बताया कि उनके गांव के बच्चे सुबह ग्राउंड में बने ट्रैक पर दोड़ लगाने जाते हैं शुक्रवार को भी काफी सारे बच्चे ट्रैक पर दोड़ लगाने गए थे तभी उन्हें ट्रैक के पास ही एक युवक का शव खून से लत्पत हुआ दिखाई दिया बच्चों ने इसकी सूचना उन्हें दी सरपंच ने इसकी सूचना तुरंथ पुलिस कंट्रोल रूम पर दी इसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची गाव में शव मिलने के बाद संसनी फैल गई सूचना के बाद अन्य ग्रामीन भी मौके पर पहुँचे तो उसकी पहचान गौरव के रूप में हुई गौरव देर शाम से ही लापता था उसके सिर को बुरी तरह कुचला हुआ था पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भिजवा दिया है सूचना के बाद मृतक गौरव के पिता बाबूलाल भी पहुँचे परिवार ने उसकी शिनाख्त कर ली है गौरव के परिजनों ने अपने ही परिवार के एक युवक पर शक जाहिर किया है पुलिस पूरे मामले की जाँच में जुटी है तो पूरी मामला क्या था ये? ऐसा एजी सुबह पांथ बजे यहाँ पर बच्चे ट्रेक पर दोड़ते हैं तो सुबह पांथ बच्चे को फोन आया कि हाँ पर एक डेड़ बोड़ी पड़ी हुई है तो मैंने का देखो वह किसकी है अपने गाउं की तो नहीं ने बताया कि इसका सर बिल्कुल कुछड़ा हुआ है और यह पहचान में नहीं आ रहा तो मैंने 112 पर कोल किया और दस मिंट बाद ही पुलिस से मोक्य पहुंच गी उसके बाद थोड़ा सा दिन निकलया और दिन निकनने के बाद गाउं के लोगों ने थोड़ा बहुत उसको पहचानया तो जिसका शक था उसके परिवार के लोगों को बुलाया उन्होंने उसके सिनाकित की कि यह हमारा लड़का है तो यह गोरो पुत्र बावुलाल जाती धानक गोत्वा सहर का यह लड़का निकला जिसका मडर हुआ है कोई मामला लडाई जगडा अपसी रंजीस ऐसा है जी इन शाति जल शाम को देख्वे ओ नहीं इन दोनों में आपस में कोई परिवारों में रंजीस में रही है और किस्चीज से अत्या के गई है यह पत्थर वह 18 उसके सकल देखने हैं प्रिचाण में आति वह उना यह उसके से प्रिचाण है मोक्य पर पुरिस में से तो साब डीस पी शाब डॉक्टरों की टीम, पूरा परसासन ने यहां पे वोके प्राक के कानूनी कारवाई की है और मैंने यह रिक्वेश्ट की है कि आग भी मामले में सक्त सक्त कानूनी कारवाई की जाए और दोश्यों को बक्षा नहीं जाए तेंक्यू सर यहां जो हत्ते हुई है क्या था पूरा मावलाई यह गौरव जो बोतवा सहीर के रहने वाला है इसकी बॉड़ी यहां पे मिली है सती मंदर के पीछे जो ग्राउंड है उसमें तो अभी उस पे करवाई की जा रही है और शक के अदार पे जो भी जिस पे शक है उनसे की जा रही है